हाय गाइस, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज मैंने सोचा कि अपने गांव के बारे में कुछ और चीज़ें बताता हूँ। हमारे गांव के बगल में एक कुलदेवी का स्थान है, काली माता मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है यहाँ पे। और उसके बगल में एक कुंड है पानी का, जिसका पानी कभी सूखता नहीं है। तो आज मैंने सोचा कि अपने दर्शकों को मैं दिखाता हूँ उस कुंड को और दर्शकों से पूछता हूँ उनका क्या राय है। हमारे जैसे अगल बगल के लोग या गांव के लोग या इधर के और भी क्षेत्र के लोग ये कहते हैं कि वहाँ देवी जी का कुछ ऐसा आशीर्वाद है कि जिसके वजह से वहाँ उस कुंड की पानी कभी सूखता नहीं, चाहे वो जेठ का भी समय हो, आषाढ़, जेठ, सावन, भादो, कुआर का, तो कोई भी महीना हो, कितना भी सूखा पड़ गया हो, लेकिन कभी वहाँ का पानी सूखता नहीं है। तो हमने कहा आज दर्शकों को भी अपने दिखाते हैं और इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं हमारे दर्शकों का क्या राय है। तो आपको ले चलते हैं, आज उस कुंड को हम दिखाएंगे और आप भी अपने मन में, अपने बुद्धि के अनुसार जो आपको समझ में आए कि हमारे गांव के लोग जितना बताते हैं उसमें कितना सच्चाई है, आपको क्या लगता है, आप अपनी भी राय और कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ले चलते हैं अपने गांव से बाहर और दिखाते हैं। देखिए दर्शकों, ये मेरा गांव है, ये मेरा गांव है और इस गांव से मैं थोड़ा सा बाहर हूँ, लगभग ये समझिए 500 मीटर दूर हूँ इस गांव से। आगे यहाँ से अभी 500 मीटर और हम 500 मीटर और जाएंगे, वहाँ से लेफ्ट हो करके फिर हमको तीन किलोमीटर आगे जाना पड़ेगा। हमारा गांव थोड़ा लंबा पड़ता है। तो मैं उस कुएं के पास पहुँच के फिर आपको दिखाता हूँ, उस कुएं की सच्चाई बताता हूँ, जो यहाँ के हमारे लोकल लोग कहते हैं, जो हमारे गांव के लोग कहते हैं, गांव के आसपास के लोग बताते हैं, उसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। फिर आप अपनी अपनी राय, अपनी अपनी कमेंट के के द्वारा आप अपनी अपनी राय बताइए, क्या सच्चाई है, क्या सही है, क्या गलत है। ठीक है दर्शकों, मैं ले चलता हूँ आपको उस कुएं के पास। हेलो गाइस, देखो मैं अपने गांव से कितनी दूर आ चुका हूँ। मेरा गांव देखो दिख रहा है, कितनी दूर है हमारा गांव। यहाँ से लगभग दो तीन किलोमीटर पर कैसा दिख रहा है गांव हमारा। मैं इतनी दूर आ चुका हूँ। अब मैं कुएं के पास पहुँच चुका हूँ, थोड़ी दूर पे कुआं है। चलिए दर्शकों, मैं आपको दिखाता हूँ उस कुएं को, थोड़ी दूर और है। फाइनली दर्शकों, मैं उस कुएं के पास पहुंच चुका हूं। चलिए मैं उस कुएं के बारे में आपको बताता हूं, दिखाता हूं। यहाँ पे ऐसा भी लोग कहते हैं अकेले इस कुएं पे ज़्यादा टाइम तक रहना नहीं चाहिए। तो दर्शकों, मैं थोड़ी देर आपको दिखाऊंगा, फिर उस कुएं के पास से मैं हट जाऊंगा, ज़्यादा देर मैं रहूँगा भी नहीं, क्योंकि मैं अकेले वीडियो शूट कर रहा हूँ। चलिए दर्शकों, मैं दिखाता हूँ। देखिए ये फाइनली आपका कुआं आ गया। थोड़ा यहाँ लोग आते जाते नहीं है। देखिए ये देखिए रास्ता, देखिए दर्शकों, ये देखिए, ये वो कुआँ है। जैसा कि दर्शक आप देख रहे होंगे, ये वो कुआँ है। इसका पानी कभी नहीं सूखता है। इसमें काफ़ी बहुत सारी मछलियाँ भी हैं, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, मछलियाँ कूद रही हैं। और इस कुएँ पे कोई अकेले ज़्यादा टाइम तक नहीं रहता है, क्योंकि गांव के लोग भी मना करते हैं कि अकेले ज़्यादा टाइम तक नहीं रहना चाहिए इस कुएँ पे। ये कुआं है, इसका पानी कभी नहीं सूखता। अब ये क्या है, गांव का जो हमारी कुल देवी हैं उसकी कृपा है, क्या है दर्शकों इस चीज़ के बारे में तो नहीं बता सकता। मैं भी जो गांव वाले ही बताते हैं, जो और लोगों आज तक बताते आए हैं वही मैं जानता हूँ, और मैं इससे ज़्यादा कुछ जानता नहीं। अब दर्शक लोग आप कम देख रहे हैं, मैंने दिखा दिया। अब आप लोग इसके बारे में बताइए कि इसका पानी क्यों नहीं सूखता है, क्या कारण है, देवी जी का इस पे की कोई कृपा है, क्या है, इसके बारे में मैं जो लोग कहते हैं वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। मैंने कोई आज तक ऐसी कोई कृपा अपने चमत्कारी आँखों या कोई चमत्कार होते हुए हम अपनी आँखों से नहीं देखे हैं। जो लोग कहते हैं वही मैं आपसे बता रहा हूँ। अब आप लोगों का क्या राय है, कमेंट करके और लाइक करके हमें आप लोग बताइएगा। और दर्शकों, मैं ज़्यादा लंबे वीडियो ना करके मैं आपको अगली वीडियो में इसी गांव का एक और अद्भुत चीज़ मैं दिखाऊंगा। एक पोखरा है, उसमें भी ऐसा ही कुछ है कि उसका भी पानी जल्दी नहीं सूखता है। बहुत अद्भुत है, यहाँ पे लोग छठ पूजा भी करते हैं। उसके भी बारे में अगली वीडियो, क्योंकि वीडियो अगर मैं उसका भी बनाऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा और मैं दर्शकों को भी टाइम का कीमत समझता हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा लंबे वीडियो नहीं बनाऊंगा। अगली नेक्स्ट वीडियो में आपको उसके बारे में भी बताऊंगा और उसको भी दिखाऊंगा। तब तक के लिए आप लोगों से मैं धन्यवाद करता हूं और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो मैं आपको फिर दिखाऊंगा। बीच में दो तीन दिन मैं वीडियो नहीं डाल पाया, क्योंकि इधर अब धान की, हम लोग किसान आदमी हैं, धान की कटाई, अब निराई गुड़ाई का अब समय आ गया है। तमाम सारे किसानों के पास इस समय काम हो गए हैं, तो इसलिए मैं वीडियो अगर कभी लेट हो जाए मुझे बनाने में तो नाराज़ मत होइएगा। मैं वीडियो में जब मुझे टाइम मिलेगा मैं वीडियो ज़रूर डालूँगा और उस पोखरे के बारे में भी बताऊंगा, वहाँ के भी बारे में बताऊंगा और नेक्स्ट वीडियो डाल करके आप लोगों को सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।